हेलो विविवर्स आप सब का स्वागत है मेरे चैनल मीतांस डियाइवाई में तो आज का टॉपिक है एलोवेरा का आइस क्यूब्स तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो तो आप सब लोग देख सकते हो मैंने यहाँ पर एलोवेरा जल ले लिया है मैंने यहाँ पर फ्रेश एलोवेरा जल लिया है आप चाहो तो market वाला aloe vera gel से भी आप ice cubes बना सकते हो लेकिन fresh बहुत ही अच्छा होता है प्लांट से आप directly लेते हो फिर इसको एक या फिर दो गंटे में आप ice cubes बना सकते हो तो आप fresh ही लो बहुत ही अच्छा होगा आपके लिए fresh aloe vera से हमारे जो sunburn है वो भी remove हो जाता है aloe vera ice cubes हमारे face को एक soothing और cooling effect देता है cubes हमारे face को clean कर देगा और हमारे face पे glow लाएगा aloe vera gel dark circles के लिए बहुत ही अच्छा होता है आप रात को सोने से पहले एक cotton के cloth में एक या फिर दो ice cubes ले लीजिए उसके बाद अपने आखों के नीचे अपलाई कीजिए उससे जो डार्क सक्ल्स है वो काफी हद तक बहुत ही कम दिनों में खतम हो जाता है उस एलोवरा आईस क्यूब तो फिर ये आपके फीस पे जो भी अपनीका मार्क है या फिर हाईपर पिगमेंटेशन या पिगमेंटेशन का डार्क स्पोट्स होता है उसको वो रिमूफ कर देगा और फिर हमारे फेस के जो स्कीन है उसको टाइटन करेगा ब्राइटन करेगा अगर आपके नो जिरिये पे उपन पोर्स की कोई प्राबलम है तो उस उपन पोर्स के साइस को इलोवरा आईस क्यूब स्ट्रिंग कर देता है आप एक फ्रेश एलोवरा प्राइंट से एलोवरा जल को एक्स्ट्राट कीजिए उसके बाद आप एक ट्रे में आईस क्यूबस बना लीजिए और उसको कॉटन के क्लॉथ में डालके फिर उसको हलके हाथों से अपने पूरे फेस में सर्कुलल मुशल में रप कीजिए आप एक भी एलोवरा जाओ उसका वी एलोवरा प्रेश आपर उसके लिए